यह video science class nine chapter one का Part 7 है। तो हम लोग पढ़ रहे थे स्टेट्स ऑफ मैटर और उसमें अब हम पढ़ने वाले हैं the gaseous state के बारे में। Have you ever observed a balloon seller filling a large number of balloons from a single cylinder of gas? क्या आपने कभी एक बलून सेलर को देखा है जो एक छोटे से सिलेंडर से बहुत सारे बलून्स को भरता है? तो यह कैसे संभव है? Inquire from him how many balloons is he able to fill from one cylinder. Ask him which gas does he have in the cylinder. उसकी उसके सिलेंडर में कौन सी गैस भरी है, इसके बारे में आप जानकारी लें। इसके बाद एक एक्टिविटी कराया गया है, यह हम लोग देख लेते हैं इस एक्टिविटी को। Take 300 ml syringe. Syringe आपने देखा होगा, तीन आपको सिरिंज लेना है जो कि 100 ml का हो, and close their nozzles by rubber corks as shown in figure 1.4। तो जैसे कि यहाँ फिगर में दिखाया है, आप देख सकते हैं, इसके नोजल को रबर कॉर्क से बंद कर देना है। यही है सिरिंज। इसमें आप देख सकते हैं इस भाग को हम लोग पिस्टन बोलते हैं। Remove the piston from all the syringe. जितने भी सिरिंज आपने लिए हैं उससे पिस्टन को पहले आपको निकाल के रख देना है। Leaving one syringe untouched, fill water in the second and piece of chalk in the third. तो आप देख सकते हैं कि तीन सिरिंज लिया है आपने, एक सिरिंज को आपको एज it is छोड़ देना है, दूसरे में आपको वाटर भर देना है, वाटर जो कि लिक्विड हो गया, और तीसरे में पीस ऑफ चॉक, चॉक के टुकड़े भर देना है जो कि क्या हो गया, सॉलिड। तो आप देखेंगे आपके पास तीन सिरिंज है, एक में आपने कुछ भी नहीं भरा तो उसमें क्या हो गया, उसमें गैस हो गया, हवा। दूसरे में वाटर भरा हुआ क्या हो गया, लिक्विड, और तीसरे में आपने चॉक भरा हुआ क्या हो गया, सॉलिड। अब आपको क्या करना है, insert the piston back into the syringe. Piston को वापस से लगाना है। You may apply some Vaseline on the piston before inserting them into the syringe for their smooth movement. तो आप ये जो सिरिंज है आपके पास, उसमें पिस्टन आसानी से चला जाए उसके लिए कुछ आप वैसलीन का भी उपयोग कर सकते हैं। Now try to compress. Compress का मतलब है कि आपको यहाँ से इसे दबाना है और दबा के इसको नीचे की ओर ले जाना है, आपको इसको कंप्रेस करना है। The content by pushing the piston in each syringe, और प्रत्येक सिरिंज में ऐसा आपको करना है।
फिर आपको इन प्रश्नों का जवाब भी देना है। What do you observe, आपने क्या देखा? In which case was the piston easily pushed in? किस केस में तीन सिरिंज थे आपके पास, एक में था गैस, दूसरे में था वाटर लिक्विड और तीसरे में था चॉक सॉलिड। तो किस केस में ये आसानी से कंप्रेस हो जाता है? तो आपने देखा होगा कि गैस के केस में ये आसानी से कंप्रेस हो जाता है, दब जाता है, नीचे की ओर आ जाता है। What do you infer from your observation? Infer यहाँ एक नया वर्ड है आपके लिए, अनुमान लगाना। आप इससे क्या अनुमान लगा सकते हैं इस ऑब्जर्वेशन से? तो इन सारे चीजों का आंसर आगे के पैराग्राफ में दिया है, तो हम लोग उस पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं। We have observed that gases are highly compressible as compared to solids and liquids. तो हम लोग यहाँ देखेंगे कि गैसेस ज़्यादा कंप्रेसिबल होते हैं सॉलिड और लिक्विड के तुलना में, मतलब उनको ज़्यादा दबाया जा सकता है, ज़्यादा कंप्रेस किया जा सकता है। ऐसा क्यों है वह भी आपको आगे पढ़ना होगा। तो यहाँ से एक छोटा सा प्रश्न आ सकता है आपको कि कौन ज़्यादा कंप्रेसिबल है, सॉलिड, लिक्विड या गैस? तो इसका उत्तर क्या हो गया, गैसेस ज़्यादा कंप्रेसिबल होते हैं। The liquefied petroleum gas, ये भी आपको कई बार पूछा जाता है। एलपीजी का फुल फॉर्म क्या है? लिक्विफाइड मतलब उसको लिक्विड बनाया गया है, पेट्रोलियम गैस मतलब पेट्रोलियम गैस को लिक्विड बनाया गया है। तो यह कैसे बनाया जाता होगा वह भी आपको पढ़ना है, लेकिन यहाँ तो आपको फुल फॉर्म ही याद कर लेना है। LPG liquefied petroleum gas. Cylinder that we get in our home for cooking और the oxygen supplied to hospitals in cylinders is compressed gas. तो आप देखेंगे कि आपके घर में एक छोटा सा सिलेंडर होता है, लेकिन उससे पूरे महीने का खाना बन जाता है। तो यह कैसे होता है? क्योंकि इसमें जो गैस भरा होता है वह कंप्रेस्ड फॉर्म में होता है, मतलब इसमें बहुत सारे गैस को भरा जाता है लेकिन कंप्रेस करके भरा जाता है। इसी, इसी प्रकार से जो हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन का सप्लाई होता है उसमें भी जो गैस भरे जाते हैं वह कंप्रेस्ड फॉर्म में होते हैं। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, अब यहाँ से आपका दूसरा प्रश्न आ गया, what is compressed natural gas या सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? तो कंप्रेस्ड, कंप्रेस किया हुआ है natural gas is used as fuel these days in vehicles. Vehicles में सीएनजी का प्रयोग आपने भी सुना होगा।
Due to its high compressibility, large volume of gas can be compressed into a small cylinder and transported easily. तो कंप्रेसिबिलिटी के गुण होने के कारण लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैस को एक छोटे से सिलेंडर में भी भरा जा सकता है, जिससे कि ट्रांसपोर्टेशन इजी होता है। साथ ही साथ इसका स्टोरेज, स्टोरेज भी इजी होता है, इसका यूज भी इजी हो जाता है। जैसे कि मैंने बताया, घर के सिलेंडर में बहुत सारे गैस को एक छोटे से टैंक में भरा जाता है। We come to know of what is being cooked in the kitchen without even entering there. तो एक बात मैं बता दूं, यहां से आपको गैसियस स्टेट में गैसेस के एक गुण के बारे में पता चला और यह है कंप्रेसिबिलिटी। गैसेस आसान से, आसानी से कंप्रेस हो जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। We come to know of what is being cooked in the kitchen without even entering there. आप अभी पढ़ रहे होंगे और आपके किचन में क्या बन रहा है यह आपको पता चल जाता है। तो यह कैसे पता चलता है? तो यह आपको स्मेल से पता चलता है। That reaches our nostril. या फिर जो प्रयोग हम लोगों ने किया था, कहीं आप अगरबत्ती जलाते हैं तो उसका स्मेल आपके पास पहुंच जाता है। यह कैसे होता है? How does this smell reaches us? The particle of the aroma of food mixed with the particle of air spread from the kitchen reach us and even farther way. The smell of hot cooked food reaches us in a second. In seconds. Compare this with the rate of diffusion of solid and liquids. Due to high speed of particles and large space between them, gases show the property of diffusing very fast into other gases. तो यहां से तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आने वाला है। यहां पर सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा कि ये जो गैस हैं बहुत आसानी से डिफ्यूज हो जाते हैं। डिफ्यूजन पहले भी आपने पढ़ा है, एक प्रकार का पार्टिकल दूसरे प्रकार के पार्टिकल में जो घुल मिल जाता है उसे हम लोगों ने डिफ्यूजन कहा था। तो यहां पर यह बताया गया है कि सॉलिड, लिक्विड इनका डिफ्यूजन का रेट बहुत कम होता है, जबकि गैस के डिफ्यूजन का रेट ज़्यादा होता है। क्यों? The rate of diffusion of solid and liquid is low.
ऐसा क्यों होता है? इसका आंसर यहाँ पे आपको दिया गया है। Due to high speed of particles and large space between them, gases show the property of diffusing very fast into other gases. तो गैस का डिफ्यूजन दूसरे गैसेस में बहुत फास्ट होता है। ऐसा क्यों? इसका आंसर आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि गैस के पार्टिकल बहुत हाई स्पीड में होते हैं और उनके बीच में बहुत लार्ज स्पेस होता है। इसके कारण गैस का गैस में डिफ्यूजन बहुत फास्ट होता है। इसका रेट क्या होता है? बहुत फास्ट होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सॉलिड, लिक्विड और गैस को लिया गया है और उनके पार्टिकल के अरेंजमेंट को यहाँ दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं सॉलिड भी पार्टिकल का मिलके बना हुआ है, लिक्विड भी पार्टिकल्स का मिलके बना हुआ है और गैसेस भी पार्टिकल्स के मिलके बने हुए हैं। लेकिन इसमें बहुत डिफरेंस है। आप देख सकते हैं सॉलिड में ये जो पार्टिकल है उसका फिक्स पोजीशन है। फिक्स पोजीशन का मतलब ये मूव नहीं कर रहा है, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिक्विड में ये पार्टिकल का पोजीशन फिक्स नहीं है। आप देख सकते हैं रेड एरो से दिखाया गया है, ये मूव कर रहे हैं। और आप देखेंगे कि यह जो है गैस के मॉलिक्यूल हैं, गैस के पार्टिकल हैं, ये रैंडमली मूव करते हैं बहुत हाई स्पीड में। एक और चीज आप यहां देख सकते हैं, इनके बीच में, इन पार्टिकल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर गैप बहुत कम है। यहां पर गैसेज में इंटरमॉलिक्यूलर मॉलिक्यूल्स के बीच में गैप बहुत ज्यादा है और यहां देखेंगे कि इंटरमॉलिक्यूलर गैप बहुत बहुत ज्यादा है। इंटरमॉलिक्यूलर गैप कहने का मतलब ये मॉलिक्यूल्स के बीच का गैप। इसके बाद एक और पॉइंट यहां आप देख सकते हैं, यहां पर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज्यादा है। यहां देखें कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस मॉडरेट हैं और यहां इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बहुत ही कम हैं। तो यह है सॉलिड, लिक्विड और गैस में अंतर। तीनों एक ही पार्टिकल के मिलके बने हो सकते हैं, लेकिन इनका अवस्था अलग-अलग है, स्टेट अलग-अलग है, क्योंकि इसमें पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या है, अलग-अलग है। तो यहां पर गैस के संबंध में एक और बात बताया गया है। आप देख सकते हैं ये गैस मॉलिक्यूल है, बलून है और इसमें गैस मॉलिक्यूल भरा हुआ है। तो आप बताएं कि यदि थोड़ा सा गैस आप और इसमें भरते हैं तो क्या हुआ, ये ब्लास्ट कर जाएगा। तो ऐसा आखिर क्यों होता है? तो आप देखेंगे ऐसा इसलिए होता है कि ये जो पार्टिकल है वह, ये जो बलून में इनको भरा गया है इस गैस पार्टिकल को, तो ये बलून की वाल पर ये प्रेशर लगाते हैं, जिस कारण से हो सकता है कि ये जो बलून का वाल है वह फट जाए। तो ऐसा क्यों होता है?
In the gaseous state the particle move about randomly at high speed. Gaseous particle बहुत हाई स्पीड से रैंडमली मूव करते हैं। रैंडमली का मीनिंग हो गया कोई भी डायरेक्शन में इधर उधर मूव करते हैं। आप देख सकते हैं यहां पर दिखाया गया है। Due to this random movement the particles hit each other. Particle एक दूसरे को हिट करते हैं। And also the walls of the container, जिस कंटेनर में इनको रखा जाता है उसके वॉल को भी हिट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर बलून क्या हो गया, गैसियस पार्टिकल के लिए कंटेनर है जिसको ये हिट कर रहे हैं। The pressure exerted by the gas is because of this force exerted by the gas particle per unit area of the walls of the container. तो ये जो प्रेशर, ये जो गैस प्रेशर एक्सर्ट कर रहा है, क्योंकि यह फोर्स एक्सर्ट करता है गैस पार्टिकल इसके वाल पर। ये जो गैस पार्टिकल है इस कंटेनर के वाल पे एक फोर्स एक्सर्ट करता है जिसके कारण यह एक प्रेशर को फील करेगा और हो सकता है बहुत ज्यादा यदि यह प्रेशर हो तो यह फट भी जाए। तो यहां से आपको एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि गैस प्रेशर एक्सर्ट करता है क्यों, वाई? तो इसका मैंने आंसर बताया, आप उस आंसर को लिख सकते हैं। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।